नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online Adda For Study channel पर। फिर से दोस्तों आप सभी के बीच आज लेटेस्ट अपडेट के साथ में इस वीडियो में हम बात करेंगे तमाम लेटेस्ट अपडेट को लेकर। पचपन हज़ार भर्ती पीईटी विज्ञापन के बारे में, साथ ही परीक्षा तिथि आवेदन को लेकर UPPSC से आगामी समय के अंदर नई भर्तियों के विज्ञापन के बारे में उनहत्तर हज़ार के सभी अभ्यर्थियों के लिए बड़ी अच्छी खुशखबरी देखने के लिए मिल रही है। चाहे वो छत्तीस पाँच सौ नब्बे थर्ड चयन सूची या फिर अन्य जितने भी अभ्यर्थी हैं। यूपीटीईटी को लेकर एक अच्छी खबर यहाँ विज्ञप्ति जारी हुई है। वन बाय वन सारी अपडेट हम कवर करते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं।
इंडिया लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म। अगर आप रीट की प्रिपरेशन करें तो अनअकैडमी आपके लिए लेकर आया complete batch course REET primary level के लिए। स्टार्ट ग्यारह जनवरी से एनरोल करने के लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है, जिसमें आपको मिलेंगे इंडिया के टॉप एजुकेटर्स। अनअकैडमी पर लर्निंग ऐप डाउनलोड करके आप लोग इस बैच को एक्सेस कर सकते हैं। आरआरजी टीईटी कोड का इस्तेमाल करना बिल्कुल ना भूलें। ज्यादा जानकारी के लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है। अनअकैडमी लेकर आया best of CDP for CET 9 जनवरी से लेकर 11 जनवरी फ्री ऑन अनअकैडमी, मतलब कि बिल्कुल फ्री क्लासेस जो कि 9 तारीख से लेकर 11 तारीख के बीच में आपको मिलेंगी। अगर आप टेट सीटेट की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो बेस्ट क्लासेस को ज्वाइन करना बिल्कुल ना भूलें सीडीपी के लिए, जो कि इंडिया के टॉप एजुकेटर से मिलेंगी। ज्यादा जानकारी के लिए लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड करके आरआरजी टीईटी कोड इस्तेमाल करें, जो कि मिलेगा बिल्कुल आपको फ्री। अगर आप यूपीटेट की प्रिपरेशन करें तो अनअकैडमी आपके लिए लेकर आया target UPTET 2021 the complete batch course start हुआ है 8 जनवरी से। ज्वाइन करने के लिए लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है। सभी बैच को एक्सेस कर सकते हैं एक ही सब्सक्रिप्शन के साथ। आज ही डाउनलोड करें Unacademy learning app, RRG TET code इस्तेमाल करना बिल्कुल ना भूलें। ज्यादा जानकारी के लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है। साथ ही अनअकैडमी पर मेरा रेफरल कोड यूज करना बिल्कुल ना भूलें। इससे आपको free live classes, test series, साथ ही जो क्विजेस है वो बिल्कुल फ्री मिलेंगी। और अगर आप प्लस सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो वहाँ पे आपको मिलेगा टेन परसेंट का instant discount RRG TET code के साथ।
Unacademy प्लस में आपको मिलेंगे बहुत सारे फीचर्स, घर से बैठकर लाइव पढ़ सकते हैं, अनलिमिटेड एक्सेस कर सकते हैं सभी कोर्सेज पर, प्रैक्टिस टेस्ट अटेम्प्ट करने का मौका मिलेगा, सभी बैच को एक्सेस कर सकते हैं, मेंटरशिप एंड गाइडेंस भी मिलेगी, एग्जॉस्टिव कवरेज होगी सभी सिलेबस पर, रेगुलर डाउट क्लियरिंग सेशन भी होगा, साथ ही लाइव टेस्ट अटेम्प्ट करने का मौका मिलेगा, लाइव टेस्ट सीरीज भी होगी, स्टडी मटेरियल भी मिलेगा पीडीएफ फॉर्मेट में। ज़्यादा जानकारी के लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है। अनअकैडमी पर टीईटी प्लस सब्सक्रिप्शन अगर आप लेना चाहते हैं one month, three month, six month और ट्वेल्व मंथ के लिए, सभी प्राइसेस आपके सामने लिखे हुए हैं। सभी बैच को एक्सेस करने के लिए एक ही सब्सक्रिप्शन काफी है। यूज करिए आरआरजी टीईटी कोड, इससे आपको मिलेगा टेन परसेंट डिस्काउंट।
तो सबसे पहले हम बात करेंगे तमाम अपडेट को लेकर, लेकिन उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जितने अभ्यर्थी वीडियो को देखें वीडियो को लाइक अवश्य कर दिया करें, साथ में शेयर करने का प्रयास किया करें अपने अभ्यर्थियों के साथ में, अपने मित्रों के साथ में। और साथ ही जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को अवश्य दबा लें। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है कि तमाम अपडेट आप सभी को दी जाती हैं, उसी क्रम में कल एक बड़ी अपडेट दी गई नई शिक्षक भर्ती के अंदर बड़े बदलाव को लेकर, जिसके माध्यम से बताया गया कि टीईटी के अंदर, साथ ही आप सभी को बताया कि नई शिक्षक भर्ती के अंदर अब एनआईओएस से डीएलएड करने वाले अभ्यर्थी भी शामिल होने वाले हैं और उनकी संख्या भी काफ़ी ज़्यादा रहने की संभावना जताई जा रही है। उसी क्रम में यहाँ पे भी आप सभी को देखने के लिए मिल जाएगा कि एनआईओएस से डीएलएड मान्य हो चुका है, शिक्षक भर्ती के अंदर आगामी समय के अंदर शामिल किया जाएगा।
एनसीटीई की तरफ से जैसा कि आप सभी को बताया कि टीईटी पास करने के बाद में सीटेट पास करने के बाद नई शिक्षक भर्तियों में बैठने का मौका मिलेगा। तो ऐसे में आप सभी के सामने बड़ी अच्छी खबर हो जाती है उन डीएलएड वाले अभ्यर्थियों के लिए जो कि एनआईओएस से डीएलएड करके बैठे थे काफ़ी लंबे समय से। लेकिन ऐसे में जो दूसरे अभ्यर्थी, चाहे वो बीएड वाले हैं या फिर डीएलएड वाले हैं, जो काफ़ी लंबे समय से अपनी तैयारियां करते हुए दिखाई दे रहे थे, अब यहाँ पे उनको ज़्यादा मेहनत करने की आवश्यकता पड़ेगी क्योंकि कंपटीशन टाइट होने वाला है, अभ्यर्थियों की संख्या बढ़ने वाली है, जो कि आप सभी यहाँ पे भी देख पा रहे हैं। हालांकि सरकार की तरफ से अभी हरी झंडी आना बाकी है। लेकिन ऐसे में दूसरी तरफ बात की जाए पचपन हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर, बहुत सारे अभ्यर्थी काफ़ी लंबे समय से पचपन हज़ार को लेकर इंतजार कर रहे हैं। उसी क्रम में पीईटी का पाठ्यक्रम घोषित हो चुका है। परीक्षा तिथि, आवेदन को लेकर सारी जानकारी मैं आप सभी को दिखाना चाहूँगा, लेकिन उससे पहले समझाना चाहूँगा कि आगामी समय के अंदर पचास हज़ार पदों पर भर्तियाँ आने वाली हैं, तो उसके लिए आप लोगों को अभी से मेहनत करनी शुरू कर देनी चाहिए, क्योंकि आगामी समय में अगर आप लोग पीईटी पास करते हैं तभी पचपन हज़ार में बैठने का मौका मिलेगा। तो इसलिए ध्यान रखिए और चीज़ों को समझिए, अभ्यर्थियों को शेयर करिए। तो यहाँ पे दोस्तों आप सभी के सामने आ जाता है प्रारंभिक परीक्षा के पाठ्यक्रम को लेकर UPSSSC के माध्यम से आपकी जो परीक्षा है वो होगी। ट्वेल्थ लेवल का आपका सिलेबस होने वाला, उसी के में जानकारी दी गई है। 120 मिनट का आपका जो पेपर है वो होगा, जिसके अंदर 100 क्वेश्चंस आप सभी से पूछे जाएंगे। उसी क्रम में यहाँ पे आयोग के अध्यक्ष के माध्यम से भी जानकारी दी गई। लेकिन उससे पहले उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने, जैसा कि आप सभी को बताया कि इस साल खाली पड़े पदों पर पहला कदम बढ़ा दिया है। आयोग ने बृहस्पतिवार को दो स्तरीय परीक्षा प्रणाली अंतर्गत प्रारंभिक परीक्षा को लेकर संबंधित पाठ्यक्रम को मंजूरी दे दी है। आयोग ने पाठ्यक्रम पर शासन की अनुमति के बाद आगे की जो कार्रवाई वो शुरू कर देगा। आयोग के प्रदेश विभिन्न विभागों से आए रिक्त पदों की भर्ती के लिए दो स्तरीय परीक्षा प्रणाली को लेकर नीति लागू की है। साथ ही आप सभी को बताएं कि इसके अंतर्गत पहले ऑफलाइन प्रारंभिक परीक्षा होगी, उसके बाद में आप सभी को बताएं उसके बाद दूसरी जो परीक्षा है वो देखने के लिए मिलेगी। इसके बाद मुख्य परीक्षा के जरिए अभ्यर्थियों का चयन किया जाएगा। मुख्य परीक्षा ऑनलाइन कराने की योजना है। पीईटी जैसा कि आप सभी को बताया कि बहुविकल्पी होगा, सौ सवाल आपसे पूछे जाएंगे, 120 मिनट का आपका जो पेपर है वो होगा। परीक्षा में माइनस मार्किंग का प्रावधान रखा गया है। प्रत्येक गलत उत्तर पर वन बाई फोर की नेगेटिव मार्किंग भी रखी जाएगी, जो कि एक बड़ी अपडेट आप सभी को देखने के लिए मिल रही है। पीईटी की अगर बात करें, परीक्षा इंटरमीडिएट स्तर की होने वाली है। इसमें सामान्य ज्ञान, विज्ञान, सामान्य हिंदी, साथ ही अगर बात करें अपठित गद्यांश आधारित प्रश्न, प्रारंभिक गणित, तार्किक गणित की बात करें, या फिर जैसा कि नीचे आप सभी देख पा रहे हैं आंकड़े ग्राफ के विश्लेषण आधारित प्रश्न पूछने की योजना है। हालांकि पाठ्यक्रम पर अंतिम फैसला भी शासन को लेना है, शासन की तरफ से अभी तक फैसला नहीं हुआ है। उसी क्रम में जानकारी है कि पीईटी के पाठ्यक्रम को अंतिम रूप दिया गया है, इसे मंजूरी के लिए शासन को भेजा जा रहा है। शासन की अनुमति मिलने के बाद इसे अभ्यर्थी को उपलब्ध करा दिया जाएगा, चेयरमैन की तरफ से जानकारी दी गई है। तो बड़ी अपडेट हो जाती है UPSSSC के लिए। पहली चीज़ आप सभी का जो पाठ्यक्रम में घोषित हो चुका है, जिसके अंदर जानकारी दे दी गई क्या क्या आप सभी को मिलेगा। लेकिन इसके अलावा आगामी समय के अंदर आप सभी को याद रखना है कि आपके जो आवेदन होने की संभावना है वो जनवरी के अंतिम हफ्ता के अंदर आपके आवेदन लिए जा सकते हैं, क्योंकि शासन की तरफ से जैसी मंजूरी मिलती है यहाँ से शासन आदेश जारी हो जाएगा। उसी के बाद में आपकी जो परीक्षा कराने की तैयारियां हैं वो अप्रैल में होने की प्रबल संभावना है। और एक बार जैसे ही पीईटी होता है उसके बाद पचपन हज़ार पदों पर जो भर्तियां वो आपको देखने के लिए मिलेंगी। हालांकि अलग-अलग विभागों से होंगी, चाहे दस हज़ार लेखपाल की भर्ती हो या फिर अन्य भर्तियां जिनका काफ़ी लंबे समय से जो इंतजार है वो किया जा रहा है। तो ऐसे में पीईटी की तैयारी अभी से करनी शुरू कर दीजिए। मैंने कल देर रात को एक वीडियो बनाकर जानकारी भी दी थी। अब जल्द ही पीईटी होगा और शाम तक आप सभी के सामने, मतलब सुबह तक आप सभी के सामने जानकारी भी आ चुकी है। तो ये तो दोस्तों बात हो जाती है पीईटी को लेकर, जो भी अभ्यर्थी शामिल होने वाले हैं उन सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं। वहीं दूसरी तरफ बात करें UPPSC से हजारों पदों पर भर्तियों के बारे में, उसी क्रम में जानकारी आप सभी के सामने आती है। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि कल मेरी तरफ से एक वीडियो बनाकर आप सभी को जानकारी दी गई सत्तानवे हज़ार शिक्षक भर्ती के बारे में, जहां पर मैंने आप सभी को कहा था कि अखबारों के अंदर परीक्षा के विज्ञापन ना आकर योगी जी के माध्यम से घोषणा हो तो बहुत अच्छा रहेगा। उसी क्रम में जानकारी आप सभी के सामने एक बार फिर से अखबारों के अंदर आ चुकी है। खुशखबरी है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से हजारों पदों पर जो भर्ती है वो निकलेगी इस साल। युवाओं के लिए नई उम्मीद, नए पदों के लिए मिला अध्याचन। अगर बात करें पीसीएस जे के बारे में, जो कि लगभग पचानवे पद हैं, आर ओ ए आर ओ के एक सौ तेईस पद हैं, सहायक सांख्यिकी अधिकारी के लगभग तीन सौ पद हैं, सहायक रेडियो अधिकारी की अगर बात करें बारह पद हैं, साथ ही अग्निशामक अधिकारी की बात करें तो सात, अर्थ की अगर बात करें अर्थ संख्या अधिकारी की उनतीस हैं, शोध अधिकारी के सत्तर, पशु की लेकर यहाँ पे पंद्रह दो सौ पंद्रह दिए गए हैं ना। राजकीय इंटर कॉलेज के विभिन्न विषयों की अगर बात करें तो साढ़े छः सौ, स्वास्थ्य शिक्षा अधिकारी की बात करें दो सौ सत्तावन, राजकीय एलोपैथिक मेडिकल कॉलेज आचार्य व विशेषज्ञों के साढ़े पाँच सौ पद हैं। उसी क्रम में जानकारी आप सभी के सामने दी गई है। लगभग ये सारे पदों की संख्या है जो आप सभी को देखने के लिए मिल रही है। आगामी समय के अंदर लोक सेवा आयोग के माध्यम से इन सभी परीक्षाओं के जो विज्ञापन है वो जारी किए जाएंगे। इसी में से एक विज्ञापन आने वाला है, अगर आपको याद होगा, एल टी ग्रेड शिक्षक भर्ती का, जिसके अंदर लगभग पदों की संख्या आठ हज़ार से ऊपर रहने की संभावना बताई गई है। शासन की तरफ से पत्र लिख करके भी कहा गया था कि भर्ती जल्द शुरू कर दी जाए। अब ऐसे में उम्मीद है आगामी समय के अंदर तमाम पदों पर जो भर्तियां हैं वो देखने के लिए मिलेंगी। उसी के बारे में जानकारी आप सभी के सामने आ जाती है, जिसमें बताया गया कि दो हज़ार इक्कीस के अंदर कई ऐसी नई भर्तियां जो कि लोक सेवा आयोग के माध्यम से देखने के लिए मिलने वाली हैं। बाकी ये तो अपडेट हो जाती है लोक सेवा आयोग के बारे में। वहीं दूसरी तरफ बात करें उनहत्तर हज़ार को लेकर, बहुत सारे अभ्यर्थी लगातार अपने सवालों को लेकर परेशान रहते हैं, उनके मन में तमाम सवाल भी हैं। लेकिन उससे पहले जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक कर दें, साथ में शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें।
जैसा कि आप सभी को पता है कि उनहत्तर हज़ार को लेकर सबसे पहले जानकारी Online Adda For Study channel के माध्यम से दी जाती है। तमाम भर्तियों के बारे में बताया जाता है, जैसे कि कल डीएलएड के बारे में जानकारी दी और भी तमाम जानकारियाँ मिलती हैं और बिल्कुल समय समय पर आपके सामने सटीक भी रहती हैं। तो ऐसे में बहुत सारे अभ्यर्थी 3rd Counseling वाले, चाहे विद्यालय आवंटन वाले, चाहे संशोधन वाले, लगातार अपनी चीज़ों को लेकर परेशान थे। मैंने उनको जानकारी दी थी कि शासन स्तर पर इसको लेकर जो वार्ता हुई है वहाँ से जल्द आप सभी के सामने फैसला आने वाला है। तो उसी क्रम में यहाँ पे आप सभी का जो इंतजार है समाप्त होने वाला है, जैसा कि मैं आप सभी को दिखाना चाहूँगा। लेकिन उससे पहले एक और बड़ी अपडेट, जैसा कि उनहत्तर हज़ार के अंदर तमाम जो धरने प्रदर्शन है वो जारी हैं, चाहे त्रुटि संशोधन के मामले को लेकर हो या फिर दिव्यांग अभ्यर्थियों को लेकर। चौदह दिसंबर से यहाँ पे लगातार धरना प्रदर्शन दिया जा रहा है, लगभग एक महीना हो चुका है। अभ्यर्थियों की मांगें अभी तक मानी नहीं गई हैं। यहाँ पर अभ्यर्थी बैठे-बैठे परेशान हो चुके हैं, तबीयतें खराब हो रही हैं, बेहोश हो गए हैं। कहीं ना कहीं ये हॉस्पिटल के अंदर भर्ती करवाया जा रहा है तबीयतों की वजह से, और भी तमाम चीज़ें देखने के लिए मिली इतनी ठंड के अंदर। ना तो अभी तक चार परसेंट आरक्षण को लेकर कोई फैसला हुआ है, ना ही अगर बात करें इन अभ्यर्थियों के बारे में कोई जानकारी दी गई है। हालाँकि एक पत्र लिखकर के महानिदेशक को बताया गया था, उसके बाद से इंतजार किया जा रहा है कि कब तक इनका जो फैसला है वो होगा। उसी क्रम में लगातार अभ्यर्थियों का धरना प्रदर्शन तो जारी है, लेकिन कहीं ना कहीं सरकार की तरफ से, शासन की तरफ से इनकी मांगों को लेकर जानकारी नहीं दी गई है। अभ्यर्थी बैठे-बैठे भूख हड़ताल में बेहोश हो गए, जिनको अस्पताल में एडमिट करवाया गया है। तो ऐसे में आप लोग यहाँ पर अंदाज़ा लगा सकते हैं। उसी क्रम में नीचे आप सभी के सामने जानकारी है। अगर बात करें सचिव प्रताप सिंह बघेल का कहना है कि एजी ऑफिस के बगल में रैन बसेरे में चले गए थे, मतलब ये है कि अभ्यर्थी वहाँ पर रुकने के लिए कहीं ना कहीं जो अपना काम है वो करते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो ये तो बात हो जाती है दिव्यांग अभ्यर्थियों के बारे में। लेकिन दूसरी तरफ बात करें उनहत्तर हज़ार की 3rd Counseling को लेकर, विद्यालय आवंटन को लेकर, साथ ही उन अभ्यर्थियों के बारे में जो कहीं ना कहीं संशोधन को लेकर परेशान थे, उनके लिए यहाँ पे एक बड़ी अच्छी अपडेट देखने के लिए मिल रही है, क्योंकि यही वो अभ्यर्थी हैं जिनकी वजह से छत्तीस पाँच सौ नब्बे विद्यालय आवंटन का इंतजार कर रहे हैं, और यही वो अभ्यर्थी हैं जिनकी वजह से इन दोनों अभ्यर्थियों की वजह से 3rd Counseling वाले अपना इंतजार करते हुए दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि समय पर निर्णय हुआ होता तो आज यहाँ पे 3rd Counseling शुरू हो चुकी होती। तो ऐसे में जानकारी आप सभी के सामने यहाँ पे आ जाती। मैंने कल ही आप सभी को जानकारी दी थी कि छोटी त्रुटियों को दूर कर नियुक्ति देने की तैयारी शुरू हो गई है। बेसिक शिक्षा विभाग में उनहत्तर हजार सहायक शिक्षक भर्ती के अंदर छोटी-छोटी मानवीय त्रुटियों के कारण नियुक्ति से वंचित अभ्यर्थियों को कानूनी दावा रहकर नियुक्ति देने की तैयारी कर रहा है। इसके लिए निदेशालय को लेकर शासन अधिकारी प्रत्येक प्रकरण उन्हीं को लेकर यहाँ पे विभाग की तरफ से कहीं ना कहीं सजेशन लिए जा रहे हैं। इसी प्रकार करीब अगर बात करें तीन सौ चयनित अभ्यर्थी को फायदा मिलने की उम्मीद है। बहुत बड़ी अपडेट है, लगभग तीन सौ अभ्यर्थियों को यहाँ से जिनके प्राप्तांक पूर्णांक या फिर छोटी-छोटी जो भी गलतियां हैं, अभी मैं कुछ कहना नहीं चाहूँगा क्योंकि यहाँ पर जानकारी शासन की तरफ से नहीं दी गई है, लेकिन कहीं ना कहीं उनका कहना है कि छोटी-छोटी गलतियों को लेकर तीन सौ अभ्यर्थियों को राहत मिलने की संभावना है। काउंसलिंग में त्रुटियों के कारण करीब सात सौ से अधिक चयनित अभ्यर्थियों को स्कूल आवंटित नहीं किए गए थे। इनकी समस्या को दूर करने के लिए शासन ने 4 दिसंबर को गाइडलाइन जारी की थी, लेकिन जिलों में विवाद बढ़ता गया। दबाव बढ़ने से शासन ने बीएसए की रिपोर्ट के साथ ही सभी मामलों को तलब किया। शासन के अधिकारी ने बताया कि कुछ जिलों में अभी रिपोर्ट नहीं, और जब रिपोर्ट नहीं आई तो उसी की वजह से विलंब हो गया। विलंब के बारे में मैंने आप सभी को कई बार बताया था कि जो छत्तीस पाँच सौ नब्बे के अभ्यर्थी या फिर 3rd Counseling वाले हैं, उनका कारण यही है कि कहीं ना कहीं संशोधन को लेकर जो फैसले वो लिए जा रहे हैं। तो अपर मुख्य सचिव बेसिक शिक्षा रेणुका कुमार ने बताया कि प्रकरणों का विश्लेषण कर रहे हैं, जल्दी निर्णय लिया जाएगा। तो यहाँ से जल्द अब अपडेट आने वाली है, जो कि आगामी समय के अंदर छोटी-छोटी त्रुटियों को लेकर होगी। लगभग बताया गया कि 790 ऐसे अभ्यर्थी हैं जिनमें से लगभग 300 अभ्यर्थियों को राहत मिलेगी। मतलब कि 400 के समथिंग जो अभ्यर्थी 500 के आसपास जो बचेंगे उन पर फैसला होना बाकी है, या फिर जो भी होगा वो आगामी समय के अंदर बताया जाएगा शासन की तरफ से। लेकिन यहाँ से एक बड़ी अच्छी अपडेट हो जाती है कि इनका जो फैसला है वो एक दो दिन के अंदर हो जाएगा। उसके बाद में छत्तीस पाँच सौ नब्बे का विद्यालय आवंटन होगा। बड़ी अपडेट है, हाल ही में मीटिंग देखने के लिए मिली थी, कल सचिव के साथ में मुलाकात हुई थी। उनका भी कहना था कि जो कहीं ना कहीं फैसले हैं वो लिए गए हैं, जल्दी यहाँ पर संशोधन का मामला क्लियर होने वाला है एक दो दिन के अंदर। उसके बाद में विद्यालय आवंटन सूची जारी होगी और जैसे ही विद्यालय आवंटन होता है 3rd Counseling की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। इसी को लेकर लगातार मैं आप सभी को जानकारी देता हूं और कितनी सटीक निकलती है इसका अंदाज़ा आप लोग यहां से भी लगा सकते हैं, क्योंकि शासन प्रशासन के अधिकारियों के माध्यम से भी सेम जानकारी दी जा रही है। तो बड़ी अच्छी अपडेट है आप सभी के सामने, जल्दी आप लोगों को यहाँ से खुशखबरी मिलने वाली है और इंतजार भी समाप्त होने वाला है उन सभी अभ्यर्थियों का, चाहे वो संशोधन, विद्यालय आवंटन, साथ ही 3rd Counseling. वहीं दूसरी तरफ बात करें यूपीटीईटी को लेकर, तो यहाँ पे यूपीटीईटी को लेकर विज्ञप्ति जारी हो चुकी है। जिन अभ्यर्थियों ने यूपीटीईटी दिया था 2019 का, उनके लिए बड़ी अच्छी खबर देखने के लिए मिल रही कि यहाँ पे आप लोग अपना प्रमाण पत्र ले सकते हैं। लेने के लिए क्या-क्या लेकर के जाना, high school, inter, BA, BSc, BEd, DElEd, साथ में सभी के आप सभी के जो प्रमाण पत्र हैं वो लगेंगे। साथ ही जाति प्रमाण पत्र आप सभी को लेकर जाना है, आधार कार्ड की मूल कॉपी लेकर के जानी है। उसी क्रम में छाया प्रति आप सभी से मांगी गई इन सभी की, जो कि वहाँ पर जमा हो जाएगी। समय 11 बजे से 3 बजे के बीच में जाना है। यूपीटीईटी प्रमाण पत्र अभ्यर्थी को ही दिया जाएगा, किसी और को नहीं दिया जाता है। यहाँ पे जानकारी फर्रुखाबाद से दी गई है और यही जानकारी तमाम समाचार पत्रों के माध्यम से भी दी गई। 11 जनवरी से मिलेगा यूपीटीईटी प्रमाण पत्र। मतलब ऐसे में जिन्होंने यूपीटीईटी दिया था 2019 के अंदर, उनके लिए बड़ी अच्छी खुशखबरी है। जाकर अपने डाइट से संपर्क करें, जहां पे आप लोगों ने यूपीटीईटी दिया था वहीं से आप सभी को प्रमाण पत्र मिल जाएगा। ये थी तमाम लेटेस्ट अपडेट। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही। Thank you for watching this video.